तू ही अब, तू ही तब, तू ही कल तक है, तू ही तो फलक है, तू ही तेरा लक है, है, है। इस पल में जियो, वक्त को जाने ना तो, अब दिल में जो आग है उसे बढ़ जाने दो। तेरी शान की पहचान हो, कुछ ऐसा कर दिखाना, तेरा नाम लेगा ये जमाना, तेरा नाम लेगा ये जमाना।
सारे कर्म हम करते हैं अच्छे या बुरे, फिर हम किसी दूसरे को क्रेडिट देते हैं तो हमें खुशी होती है, और किसी का क्रेडिट छीनकर हमें गिल्ट सा लगता है। तो फिर सर हम ऐसा क्या करें कि खुशी को हमेशा हमारी तरफ ही रखा जा सके?
जिस दिन हमें समझ में आ जाएगा कि देने में जो मजा है वो लेने में नहीं है, उस दिन ये बात, मतलब फिर कोई गुंजाइश अनहैप्पीनेस की कहीं रहेगी नहीं। आज जो हम चर्चा कर रहे थे यहाँ कंसेप्ट ऑफ हैप्पीनेस, तो आप क्या कहेंगी, what is happiness के मायने क्या है आपके लिए?
मेरे लिए हैप्पीनेस अगर देखा जाए, अपन को कुछ अगर अपन पता है कि किसी के लिए इस चीज़ से बुरा होने वाला है या अपन ने वो चीज़ फेस करी है, जैसे, अ, मुझे पर्सनली पता है, मेरे साथ पूरा वो केस हुआ है कि, अ, I lost my grandfather and I know how it feels, and मुझे ये भी पता है कि अगर वो सामने वाला के साथ अगर वो होगा तो उसको कितना दुख पहुँचेगा। अगर आप उस पर्सन को ये रियलाइज़ करवाने में सक्सेसफुल हो गए हो कि, अ, हाँ वो सच में बुरी चीज़ है, तो वो आपके लिए एक सबसे ज़्यादा बड़ी खुशी है कि आपने किसी को, अ, वो चीज़ खुद फेस करने से बचा लिया है, वो दुख फेस करने से बचा लिया है।
Welcome back, thank you.
हम लोग बहुत बार बोलते हैं किसी को, जब कोई स्मोक कर रहा है तो हम रोकते हैं, करते हैं, लेकिन वो लोग कई बार होता है कि सामने तो मना कर देते हैं, लेकिन उस चीज़ को वो लोग, अ, छोड़ते नहीं हैं। तो ऐसा हम उनको क्या बोले, क्या मैसेज उनको पास करें कि उनके मतलब दिल को छू जाए। स्टोरी भी बताते कि भाई ये चीज़ हो चुकी है, गलत है स्मोक करना, पर नहीं छोड़ते। तो हम ऐसा उनको क्या बोले कि उनको एकदम हिट करे कि नहीं छोड़ना ज़रूरी है।
तो इनके इनका प्रश्न दूसरी तरह से पूछें अगर, तो कई बहुत से लोग क्या कहते हैं, leaving smoking is so easy that I have left it so many times.
ये भी एक, ये भी एक बात है, सब लोग मतलब ऐसा होता है कि लोग बोलते हैं कि हमारी लाइफ में हमने बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करी हैं और अब एक स्मोकिंग ही मतलब एक उसका वो बचा है जिससे हम लोगों को अब सेल्फ में लगता है कि चलो दिन भर इतना हमको थकान हुई है और अब बस सिगरेट पियेंगे तो वो हम हमारे लिए, अ, पूरा सबका एक, हाँ, वो स्टिमुलेशन का काम करेगा।
ऐसे लोगों को क्या कहोगी आप? स्टिमुलेशन का काम करेगा। हाँ, हम्म
पर अगर आप देखें तो सबकी कुछ ना कुछ वीकनेस होती है, मतलब वो वीकनेस ऐसी होती है कि अगर उन्होंने कुछ खोया तो उन्हें मतलब सबसे ज़्यादा उनको दुख होगा। तो अगर हम उस पॉइंट को लेके उनको समझाने की कोशिश करें तो वो लोग बिल्कुल समझ सकते हैं। जैसे कि, अ, कुछ लोगों का रहता है कि वो लोग अपने फैमिली से बहुत ज़्यादा अटैच होते हैं, कुछ लोगों का क्या मतलब सभी लोगों का होता है, सब लोग अपनी फैमिली, अपने बच्चे, भाई बहन सबसे बहुत ज़्यादा अटैच होते हैं। सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है, आप उनको उनके बारे में इमेजिन करवाइए कि सोचिए कि अगर कभी आपको कुछ हो गया तो उस टाइम वो लोग क्या करेंगे, उनको कैसी फीलिंग होगी और उनके साथ मतलब क्या-क्या हो सकता है।
हम्म
तो ऐसा नहीं है कि मतलब अगर कोई चेन स्मोकर है या वो डेली स्मोकिंग करता है तो ऐसा नहीं कि मैंने एक बार बोल दिया और वो मान गए, पर उनको जब भी वो सिगरेट पियेंगे तो एक ना एक बार क्लिक ज़रूर होगा मन में कि उसने बोला था। और फिर आप एक एक करके अगर थो-, थोड़ा थोड़ा करके सिगरेट कम करने का उनको बोलें तो वो एक ना एक दिन बिल्कुल छोड़ सकते हैं।
अच्छा, दिशा, आपने पाँच हज़ार लोगों को अभी तक काउंसिल किया, उसमें से केवल एक हज़ार ने छोड़ा, तो जो चार हज़ार ने नहीं छोड़ा उसके लिए दुख हुआ आपको?
बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो छोड़ देते हैं और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो उस टाइम मतलब उस टाइम हाँ बोल के फिर हो सकता है बात भूल भी जाते हों कि कोई बात नहीं, आ, बोला था तो बोला था, क्या करना मुझे। पर अपन को मन में एक सेटिस्फैक्शन ज़रूर होता है कि चलो मैंने मेरा काम कर दिया, और कहीं ना कहीं किसी ना किसी पॉइंट पे जब वो चीज़ उसको हार्म करेगी तो उसको याद ज़रूर आएगा कि किसी ने मुझे मना करा था।
वेरी गुड, वेरी गुड। तो आप अभी वो जो गीता का ज्ञान दे रहे थे, तो ये है असल गीता का ज्ञान, निष्काम कर्म योग, जो इसने कहा कि मैंने अपना काम कर दिया, उसके बाद good bad luck to that other person. कल को कभी तो याद आएगा कि मैंने कहा था, किसी ने कहा था। लेकिन अब एक ईमानदारी से बताइए, यहाँ इस हॉल में कितने लोग स्मोक करते हैं? हाथ उठाइए।
बता दीजिए, कुछ नहीं अब।
हाँ देखिए, आपके हाथ उठा के रखिए प्लीज, हाथ उठा के रखिए। चलिए, अच्छा, आज यहाँ पे आप उनकी डायरी में लिख के जाएँगे कि मैं स्मोकिंग छोड़ूँगा या छोड़ूँगी। दिशा यहाँ पे होगी ये शो के बाद, उसमें आप डायरी में लिख के जाइए प्लीज।
दिशा, अब आप क्या मैसेज देना चाहेंगे जो लोग घर बैठ के ये कार्यक्रम देख रहे हैं उनको?
अ, जैसा कि अभी मैंने पहले भी बोला था, मैं बस सबसे यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो उसके मैं रीज़न्स नहीं बता सकती, मतलब मेरे पास वर्ड्स कम हैं और मैं सच में नहीं बता सकती कि उससे कितनी ज़्यादा परेशानियाँ हो सकती हैं, मेंटली, फिज़िकली, बाकी आपके एनवायरनमेंट को। आप एक बार खुद सोचें, अगर आप खुद स्मोकिंग करते हैं तो एक बार खुद अकेले बैठ के सोचें कि आप खुद को कितना नुकसान पहुंचा रहे हैं। और अगर आप खुद स्मोकिंग नहीं भी करते हैं तो आपको ये नहीं सोचना है कि कोई बात नहीं, मैं स्मोकिंग नहीं करता या करती तो मेरी ड्यूटी यहीं पे ख़त्म, I am all fine and I am all good. आपको अपने आसपास वालों को भी बिल्कुल, अगर आप नहीं बोल रहे हैं, आप मतलब कोई सा-, साइड में से जा रहा है, आप, अ, मतलब वो स्मोकिंग कर रहे हो और आप उसको इग्नोर कर रहे हो, तो वो भी सही बात नहीं है, वो बिल्कुल गलत है। आप एक बार उनको टोके ज़रूर और अपनी ड्यूटी पूरी ज़रूर करें। मैं सबसे ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगी।
वेरी गुड, वेरी गुड। आइए आपके माता-पिता को हम आमंत्रित करना चाहेंगे स्टेज पर। आपका स्वागत है। आप, आपको तो प्रणाम, आपने ऐसी अच्छी बच्ची को जन्म दिया। आप क्या कहना चाहेंगे दिशा के बारे में?
बस आ, मैं यही कहना चाहूँगा कि वो जो आज कर रही है ऐसा ही करती रहे वो, और जितने भी उसके साथी बनते जाएं, जितना भी लोग जुड़ते जाएं और पॉजिटिव कुछ चेंज लाते जाएं समाज में।
नज़दीक
बस मेरा यही मैसेज होगा सबके लिए कि उसके मिशन के साथ रहें, किसी भी तरह से रहें, प्रत्यक्ष या परोक्ष काम करते रहें।
बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात। और इसको आप पढ़ा भी रही हैं रेगुलर, बाकायदा कॉलेज में, स्कूल में जा रही है? स्कूल में
अ, जी सर, ये सेवेंथ क्लास में पढ़ती हैं और इसको मतलब इसकी पढ़ाई का लगभग सारा ध्यान मैं ही रखती हूँ, तो बढ़िया है, अच्छा है, अच्छी पढ़ाई करती है, रैंक होल्डर है क्लास में, तो ये सब चीज़ मैनेज करके चलती है कि ऐसा नहीं कि सिर्फ मैं बाहर ही काम कर रही हूँ तो अपनी पढ़ाई वढ़ाई पर ध्यान नहीं दूँ, बिल्कुल पढ़ाई में सारी एक्टिविटीज़ में।
रैंक होल्डर तो हमेशा आएगी ये, क्योंकि क्यों आएगी, मेरा तजुर्बा है इस बात में, क्योंकि ये, ये she lives in the present all the moment.
जी। जी बिल्कुल, इसको कोई ट्यूशन की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, ये खुद पढ़ती है अपना।
हाँ, नहीं ज़रूरत पड़ेगी, एक बार पढ़ लिया तो उसके बाद उसको दोबारा पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी शायद।
जी बिल्कुल सर, ऐसा ही है बिल्कुल इसके साथ।
बिल्कुल सही बात, बहुत अच्छा।
Thank you sir, thank you so much.
आप आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आप बहुत ही बहुत ही आभार भी आपका कहूँ। तो हम बात कर रहे थे कंसेप्ट ऑफ हैप्पीनेस की। When you are unhappy that time, what are the reasons of unhappiness? Fear, anxiety, you want to hide something.
Sir जैसे कि वो स्मोकिंग करने से रोक रहे हैं किसी को, ये बहुत अच्छा काम है सर, लेकिन किसी किसी को स्मोकिंग करने से खुशी मिलती है, तो किसी को खुशी से क्यों रोके?
गुड। जिंदगी में हर वो चीज़ जिसका सेवन करने से, जिसको कंज्यूम करने से आपको किसी न किसी प्रकार की खुशी या टेस्ट अच्छा लगता है, उसका एंड रिजल्ट बुरा होता है। कितनी चीज़ें मैं गिना सकता हूँ आपको, जैसे स्मोकिंग की तो बात आपने कर ही दी, इसके अलावा भी when you have a little bit of alcohol, you feel good. You have more than you feel even better. When you have little more, you feel even, even on, on the sky. But ultimately what happens, you know, जितना मीठा खाने में कईयों को बड़ा स्वाद लगता है, अच्छा लगता है, अल्टीमेटली ओबेसिटी हो जाती है, शुगर हो जाती है। हाँ, फास्ट फूड खाने में आपको सबको आनंद आता होगा, है कि नहीं? जो फास्ट फूड अमेरिकन छोड़ते जा रहे हैं उसको हम अडॉप्ट कर रहे हैं, और उसमें कितना जहर मिला होता है जिसका कोई हिसाब नहीं, आपको अंदाज़ा भी नहीं है। मैं, हमारा ग्रुप वहाँ अमेरिका में हेल्थ वेलनेस का काम करता है। हमारा एक वहाँ का अमेरिकन्स के लिए ही चैनल हमने बनाया है, लिविंग जी लिविंग करके। उसमें हम दिखाते हैं कि इन चीज़ों की कितनी बुराई, लेकिन फिर भी वो लोग नहीं छोड़ पाते हैं, जैसे आपने कहा, अब बहुत से स्मोकर्स स्मोकिंग नहीं छोड़ते हैं। तो इसलिए हमने हेल्थ वेलनेस सेंटर भी वहाँ बनाया है, जिसमें नेचर क्योर, आयुर्वेदा, सबकी, अ, उस, उस तरीके से हम लोगों की ट्रीटमेंट करते हैं। वो लोग हमारी तरफ आ रहे हैं, वो छोड़ रहे हैं उसको फास्ट फूड, लेकिन हम जा रहे हैं उधर। तो ये ज़िंदगी में है, लेकिन उस हैप्पीनेस का कोई मेरे पास इलाज भी नहीं है, और वो हैप्पीनेस मुझे नहीं लगता कि वो रियल हैप्पीनेस है। Ultimately it's a, it's a bad thing.
If I wanna shower some anger over some irritating thing or some person, while the other one is happy doing it.
Yes,
Now, how to deal with such a situation? Like, uh, it, what's important then? My happiness or his happiness? It's a, it takes a lot of, uh, to deal with such a, in such a situation.
it does, uh, take a lot to, to deal in such a situation, absolutely. लेकिन, अ, अगर आप, अ, थोड़ा अपना कूल लूज नहीं करें, सामने वाले ने आपके साथ बुरा किया और आपने भी उसी गुस्से में आके उसको जवाब दे दिया या कुछ उल्टा थप्पड़ मार दिया, उसने फिर आगे से किया, वो बात बढ़ती चली जाएगी। लेकिन आपने मुस्कुरा के थोड़ा सा कहा, अच्छा भाई साहब थोड़ा सोच लीजिए, कोई बात नहीं, आपने कहा तो ठीक, गलत जो भी हुआ, आप मुस्कुरा देंगे तो शायद उसका गुस्सा ठंडा हो जाएगा सामने वाले का। अभी जल्द लौटे हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। Thank you.
वो ट्वेल्थ का रिजल्ट आया और पहले पहुँच गए उस मॉर्निंग में, और पापा को बोला कि इसको मारना मत, बाकी आपको जो करना करना, वरना बेटा आपके यहाँ से निकल जाएगा। मैं घर पहुँचा, मैं घर पहुँचा तो पापा ने मम्मा को बहुत मारा था, इतना मारा था कि उनका पूरा
आपका, आपका गुस्सा वहाँ पे उतरा।
जी।
Sir, whenever we set any goal, uh, मतलब बहुत सारे हर्डल्स आते हैं, ऐसी सिचुएशंस आती है कि हम उस गोल को अचीव नहीं कर पाते हैं और, uh, तब हम बहुत डिप्रेशन में आ जाते हैं। हम लोग ऐसा सोचते हैं कि should we change our goal. तो अकॉर्डिंग टू you हमें क्या करना चाहिए कि पेशेंस रखना चाहिए इतना हार्ड वर्क करने के बाद भी अगर हम उस गोल को अचीव नहीं कर पा रहे हैं तो should we change our goal?
Yes, you, you can, that is one option. लेकिन आपको पहले तो एनालाइज करना चाहिए कि why you are not able to achieve your goal despite hard work. उसको एनालाइज करिए, और एनालाइज करेंगे, अगर ऑनेस्टली एनालाइज करेंगे तो शायद आपको उसके कारण मिलेंगे।
Sir, after the analysis being made, हमें लगता है कि मेरी तरफ से मैंने पूरा 100% किसी जॉब को करने के लिए दिया, मैं उधर से बाहर आई, I am happy and satisfactory, satisfactorily happy कि हाँ मैंने अपना 100% दिया है, but then the expected outcome is not, uh, as, uh, what I thought it will be. And now एक पॉइंट पे मैं आ जाती हूँ कि I start questioning myself कि am I wrong somewhere or what, what is it? How can we deal with that depression, sir?
तो देखिए, ये आप जो कहते हैं ना मैंने 100% दिया अपना, ये आप मानती हैं, लेकिन अगर 100% दे सकती होती तो उसका आउटकम भी वैसा ही आता, क्योंकि दो और दो चार ही होंगे, दो और दो पाँच और छः नहीं हो सकते। So you should just find out the first and foremost, accept the result. Many times we don't accept the result, when particularly when it is negative result, we don't accept. We say नहीं नहीं, मैंने तो बड़ा अच्छे रूप से एग्ज़ाम दे के आई हूँ, ठीक से सारे सवालों के जवाब दिए हैं, फिर मेरे साथ ये क्यों हो गया? ज़रूर टीचर ने जिसने मार्क दिए गड़बड़ किया होगा। तो हम एक्सेप्ट नहीं करते हैं। कोई भी चीज़ आपके साथ गलत हो, वंस you accept it, उसके बाद आपका मन शांत होगा, दिमाग शांत होगा, you will be able to assess yourself back कि क्या ठीक दिया क्या गलत दिया। लेकिन एक्सेप्ट नहीं करेंगे तब तक तकलीफ में रहेंगे।
मेरा एक क्वेश्चन था सर, जैसे हम कोई गोल सेट करते हैं और हमें पता है कि उस गोल को अचीव करने में टाइम लगेगा, तो दिमाग में कहीं ना कहीं डर रहता है कि उसको बड़ा रिस्की गोल है, अचीव करने में टाइम तो लगेगा, तो चलो अपन पटवारी भर देते हैं अभी,
हाँ।
रहता है।
तो एक कहीं ना कहीं डर लगा रहता है। तो दिल कुछ और कहता था, दिमाग ने पटवारी बना दिया। तो इस इस कंडीशन में डर हावी हो गया और खुशी तो चली गई। तो सर इस कंडीशन में खुश कैसे रखें और डर को कैसे कम, लेवल कम कैसे रखें?
देखिए, डर जो है वो that is equal to sadness, it is equal to unhappiness, everything. और डर जो है वो मल्टीप्लाई होता है। The moment you are in a fear of something, पहले तो कारण होता है फियर का, क्यों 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 आपको डर आया, और वो फियर फिर मल्टीप्लाई होता रहता है by the second, by the fraction of second. You will have to come back to your own analysis, you have to accept that reality that इस वक्त मुझे डर लग रहा है, और वो सोच के फिर अगर आप दो चार मिनट आंख बंद कर लेंगे और कहेंगे हाँ मुझे डर लग रहा है, ये सच्चाई है इस समय की, इस मोमेंट की, आप थोड़ी देर उसको करते रहेंगे और अगर अपने थोड़ा सांस पे ध्यान देंगे आपका डर चला जाएगा। ऐसा मेरा एक्सपीरियंस है।
सर मैं पूछना चाह रहा था कि कभी कभी ऐसा होता है कि आदमी बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो जाता है लाइफ में, मतलब बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं जिस मतलब कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है, एक पे एक प्रॉब्लम्स आते ही जा रहे हैं, और ऐसा कुछ है कि उसके लिए कुछ वो तुरंत सॉर्ट आउट भी नहीं कर सकते उस प्रॉब्लम्स को, तो उस नेगेटिविटी को कैसे फेस करें या फिर उस मोमेंट में हैप्पी कैसे रहे सर?
अच्छा, ये बात जानने के लिए आज मेरे पास एक बड़े अच्छे मेहमान हैं, उनसे हम इस बात का जवाब जानेंगे। और मेरे बीच में कौन है? रंजीत सिंह जी। आइए, welcome sir, welcome welcome welcome. ये डांसिंग कांस्टेबल के नाम से जाने जाते हैं, आप सब जानते हैं लगता है।
यही हैप्पीनेस है।
ये, ये,
जब आपके कर्मों की वजह से, आपके कर्तव्यों की वजह से किसी अननोन के फेस पे स्माइल आए, वही हैप्पीनेस है।
वेरी गुड। तो रंजीत सिंह जी, ये आपके मन में कब आया जो आपने जब करना शुरू किया एज ए पुलिस कांस्टेबल होते हुए, ट्रैफिक कंट्रोल भी, उसमें भी वैल्यू ऐड कर दिया कि चलो डांस करके ही लोगों को ट्रैफिक को कंट्रोल करो, ये कैसे मन में आया आपके? क्या बचपन से आप डांस करते थे क्या?
सर मैं सर बेसिकली बचपन से डांस करता था, पर सर उसको कभी लाइफ को सीरियस नहीं लिया था मैंने।
हाँ।
मैं पढ़ने में सर बिल्कुल भी डल था।
हाँ, फेलियर का रिकॉर्ड है, वेरी गुड।
मेरा रिकॉर्ड है फेल के सर। एट्थ सप्लीमेंट्री से, नाइन्थ सप्लीमेंट्री से, टेंथ में तो फेल।
हाँ,
तो सर हमारे फादर हेड साहब थे, पुलिस में ही हैं, तो बड़े गुस्से में रहते थे हमेशा।
हाँ,
अपना अपना फ्रस्ट्रेशन जो पुलिस का होता है वो सीधे घर पे आता था और घर पे मेरी पीठ होती थी।
हाँ,
तो सर जैसे ही रिजल्ट आया, मैं पापा के पास पहुंचा, क्योंकि उस वक्त साइन कराना होता था 20 साल पहले सर।
हाँ। जी।
तो पापा ने पूरा गुस्सा मेरे पीठ पे निकाल दिया और वो खुश होकर चल दिए।
<laughs>
हैप्पीनेस है। एंड अपन भी बेशरम हो गए थे, फेल हो गए। मैं कुछ ज़्यादा, कुछ ज़्यादा अलग नहीं बोलने वाला सर।
नहीं, लेकिन, लेकिन आपको, आपको उस वक्त बहुत बुरा गुस्सा लगा होगा।
नहीं नहीं सर, यकीन मानिएगा मैं डिजर्व करता था वो पिटाई।
देखिए, ये बड़ी गहरी बात छिपी हुई है उसमें, गहरी बात छिपी हुई है, चाहे भले ही हम हंसें, लेकिन ये जानना, ये समझना कि मैं ये पनिशमेंट डिजर्व करता था, ये एक बड़ा खुशी का एक बड़ी निशानी है ये। जी आगे बताइए।
तो सर मैं आ, फिर मैंने कंटिन्यू किया। मेरे दोस्त थे, अरे ठीक है यार अगले साल निकल जाएगा। दसवीं अगले साल निकल गया सर। इलेवंथ में पहुंचा, फिर फेल हो गया सर।
हम्म,
पापा ने फिर मारा। और सर हमारे जो टीचर्स होते हैं सर, अगर दुनिया में कहीं भगवान है तो वही है सर, और कहीं नहीं, कहीं नहीं सर।
वेरी गुड।
मेरे टीचर को समझ में आ गया था कि ये पढ़ेगा नहीं और इसके पापा इसको मार मार के मार डालेंगे।
हाँ,
वो ट्वेल्थ का रिजल्ट आया और पहले पहुंच गए उस मॉर्निंग में, और पापा को बोला कि इसको मारना मत, बाकी आपको जो करना करना, वरना बेटा आपके यहाँ से निकल जाएगा।
हाँ,
मैं घर पहुंचा, उससे पहले सर वो डे मैं बहुत सीरियस हो गया था मेरी लाइफ के लिए। मैं घर पहुंचा तो पापा ने मम्मा को बहुत मारा था, इतना मारा था कि उनका पूरा
आपका, आपका गुस्सा वहां पे उतरा।
जी मैं माँ का हालत देखा तो रोना आया कि ये क्या हुआ।
हम्म,
मैंने बोला पापा कहाँ हैं? तो एक कमरे में सर, हम सरकारी मकान होते हैं हमारे, तो बड़े आप आराम से देख सकते हैं एक कमरे से दूसरे कमरे में क्या हो रहा है। छेद होते हैं सर बहुत सारे ऐसे सरकारी मकानों में।
हम्म, <laughs>
आप भी बहुत अच्छे हो गए, आज से 25 साल पहले बात बता रहा हूँ।
हाँ,
तो जब मैंने देखा तो मुझे लगा कहीं पापा ने मेरे वजह से आत्महत्या तो नहीं कर ली, कहीं फांसी तो नहीं लगा ली, ऐसा सोचा मैंने।
अरे बाप, हाँ,
और सर जब मैंने देखा तो मेरे फादर रो रहे थे सर।
हम्म,
वह दिन था जिसने मेरा लाइफ बदल दिया। और उस दिन मैंने प्रण किया था कि इनकी आंखों में, इन दोनों की आंखों में आंसू आएंगे और हर बार आएंगे, पर इस बार गम के आए, अगली बार खुशी के आएंगे।
बहुत,
और वो सर काम बस निकल गया घर से। मम्मा ने ये बोला था जरूर घर से निकलते वक्त कि बेटा अगर तुझे झाड़ू लगाने काम मिले तो ऐसी झाड़ू लगाने के लोग पूछे कि झाड़ू किसने लगाई है।
हम्म, बहुत अच्छा,
बस वही काम जो आप कह रहे हैं सर कि कैसे करा, जो भी काम मिला सर उसको एंजॉय किया। और अगर आप अपने काम से मोहब्बत नहीं करते तो आप किसी से मोहब्बत नहीं करते।
वेरी गुड। मेरे जो दर्शक घर बैठे हैं उनको कुछ करके दिखाएंगे आप?
कुछ नहीं है, लोगों ने सर उसको डांस का रूप दे दिया है कि डांस करता हूँ। It's not a dance, I am just enjoying myself. कि मुझे अगर यहाँ 8 घंटे खड़ा रहना है तो मैं ऐसे या ऐसे खड़ा हो नहीं सकता, मैं जस्ट अपना काम कर लेता हूँ। तो बस मैं आपको दिखा देता हूँ।
जी।
Welcome back. Any question to Ranjit Singh ji?
Sir मैं आईपीएस की प्रिपरेशन कर रहा हूँ, पर मेरे फादर कहते हैं तुम नहीं कर पाओगे इसको, ये बहुत पचासों किताबें पढ़नी पड़ती, ये नहीं पकड़ पाओगे। और मुझे यहाँ एमएससी में एडमिशन मिल गया है अभी, तो मैंने फर्स्ट टाइम दे रहा हूँ, कुछ समझ में नहीं आता है। तो ये सर कुछ समझ में नहीं आता। मैंने फादर से बोला मुझे नहीं करना है एमएससी, तो बोलते ज़माना क्या कहेगा, इसलिए तुम पढ़ो वहीं पे एमएससी, वो नहीं कर पाओगे। तो मैं क्या करूँ?
हाँ,
सिंपल सी बात है कि आप अपने पापा को कन्विंस कीजिए कि आप इसमें बेटर हैं। मेरे फादर बोलते थे कि आप पुलिस की नौकरी कर रहे हो बेटा, कभी सम्मान नहीं मिलेगा, ऐसा बोलते थे मेरे फादर हमेशा से। और मेरा ये गोल यही था कि प्रूफ करूँ कि पापा कांस्टेबल लेवल पे भी बहुत सम्मान मिलता है, वो मिलेगा आप काम के लेवल पे। आप अच्छा काम कीजिए, कोई भी काम कीजिए, दिल से कीजिए, ईमानदारी से कीजिए और उससे काम से मोहब्बत कीजिएगा, यकीन मानिएगा कोई भी गोल अचीव कर सकते हैं आप लोग, कोई बड़ा गोल नहीं है।
चलिए, वेरी गुड, Very good. मेरे जो दर्शक घर बैठे हैं उनको कुछ करके दिखाएँगे आप?
सर देखिए, एक मोहब्बत नाम की जो चीज़ है सर, मैं यहाँ खड़ा हूँ सिर्फ मोहब्बत की वजह से।
हाँ,
और मोहब्बत बहुत बहुत ही जल्दी अगर आप अच्छी सोच लेके किससे मोहब्बत करना है तो बहुत आगे जा सकते हैं।
हाँ,
मोहब्बत प्रायोरिटीज़ लाइए, मोहब्बत अपने देश से, मोहब्बत अपने माँ बाप से, मोहब्बत अपने आत्मसम्मान से, खुद से, और फिर किसी से। जो वो लास्ट है ना उसको ऊपर मत लाइए,
हाँ, हाँ, हाँ।
हो यही रहा है, उसको वहीं रहने दीजिए, कुछ नहीं है। और जब लोगों ने सर उसको डांस का रूप दे दिया कि डांस करता हूँ, it's not a dance, I am just enjoying myself. कि मुझे अगर यहाँ आठ घंटे खड़े रहना है तो मैं ऐसे या ऐसे खड़ा हो नहीं सकता, मैं जस्ट अपना काम कर लेता हूँ। तो बस मैं आपको दिखा देता हूँ।
तो रंजीत जी, इस शो पे आने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। आपके ऑफिसर को भी हम बुलाना चाहेंगे अगर उनको इतनी सपोर्ट कर रहे हैं। आइए ना सब। डीआईजी हरि नारायण जी हमारे साथ हैं, उनका स्वागत करिए। Welcome sir, welcome. I am sure you must be feeling very happy about Ranjit Singh and many other such people working for you. और क्या मैसेज आप देना चाहेंगे?
निश्चित तौर पे बहुत खुश हूँ और मैं इस मौके पर कहना चाहूँगा कि हम लोग अलग-अलग कैपेसिटी में अलग-अलग जगहों पे काम करते हैं और हम देखते हैं कि छोटी-छोटी चीज़ों को लेकर हम हो सकता है किसी बहुत अच्छे कैपेसिटी में हों, बहुत अच्छी क्षमता से युक्त हों, लेकिन वहाँ भी दुखित रहते हैं। वहाँ भी हमारे पास हजार बहाने होते हैं कि ये चीज़ गलत है, यहाँ ये परेशानियाँ हैं। लेकिन जैसा कि हमने देखा, रणजीत ने बताया एक चौराहा जो कि धूल, धूप और धुएं से भरा होता है, जो कि एक आम व्यक्ति सोचता है कि हम जल्दी से निकलें यहाँ से, उस ट्रैफिक की भाग दौड़ से, और एक व्यक्ति जो आठ घंटा ड्यूटी करता है, उस ड्यूटी को भी एक संगीत और नृत्य की तरह एंजॉय कर रहा है, उसको इतने पैशन के साथ कर रहा है। यानी कि हम अगर किसी भी जगह पर किसी भी कैपेसिटी में हों, जैसा कि आप बार बार दोहरा रहे थे कि हम प्रेजेंट में जिएं, हम इस पल को जिएं पूरी जिंदा दिली से, तो ये उसी का एक नया नमूना है कि हम उस पल को, उस क्षण को, जिस काम को करते हैं, जिस पल में, उसको हम पूरे जिंदा दिली से, एक पूरे मन से उसको हम जीने की कोशिश कर रहे हैं, जी रहे हैं। और जब उस तरीके से हम जीते हैं तो एक व्यक्ति ने एक काम से, जो कि ऐसा काम दिया गया जो कि हो सकता है एक दूसरा व्यक्ति जो कि वो भरे मन से, उदास मन से कर रहा हो, उसके लिए हो सकता है वो बोझ हो, लेकिन इस व्यक्ति ने एक पहचान बनाई है और अपने काम के बल पे पहचान बनाई है। तो हम ये एक सीख सकते हैं कि हम जिस कैपेसिटी में हों, जहां पर हों, जिस जगह पे हों, अगर हम उसको ठीक से करें तो हम अपनी ऊंचाइयों पे पहुंच सकते हैं, अपनी पहचान बना सकते हैं और उस काम को भी एक नई पहचान दे सकते हैं।
ये बड़ी अच्छी बात। डी डी आई साहब, आपने एक तो एक बताया सारा कि अगर आप अपने काम को अच्छा एंजॉय करेंगे तो खुश भी रहेंगे और काम को भी अच्छा कर पाएंगे। हैप्पीनेस के बारे में डीआईजी साहब से कोई क्वेश्चन पूछिए।
Sir, I am from a police background. मेरे पापा जी खुद पुलिस में हैं। वो नहीं चाहते कि हमारी फैमिली से या मेरा भाई या मैं खुद पुलिस ज्वाइन करूं, बिकॉज दे फील कि उन्हें सीनियर से प्रेशर रहता है, पीपल अप्रिशिएट नहीं करते हैं, वो फैमिली को भी टाइम नहीं दे पाते और वो सोचते हैं कि there is nothing in this job, but ये तो सर्विस है ना पब्लिक के लिए।
हाँ,
सो, ना तो सीनियर्स अप्रिशिएट कर सकते हैं, ना पब्लिक जिनके लिए वो डिवोट कर रहे हैं ट्वेल्व आवर्स।
ये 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 शिकायत पुलिसमैन को हमेशा रहती है कि उनको ये थैंकलेस जॉब है ऐसा मानते हैं, तो आप क्या कहेंगे?
Sir, even the family members.
देखिए, आपका सोचना सही है और पुलिस की जो जिम्मेदारियां हैं काफ़ी चुनौतीपूर्ण है, ये बात बिल्कुल सही है। लेकिन ये भी बात सही है कि अगर उस जिम्मेदारी को आप सक्षमता से, दृढ़ता से और इस तरह के पैशन से अगर निभाते हैं तो आपको ये अन्य सभी चीज़ों से ऊपर एक अलग पहचान देती है। शायद इतनी ज़्यादा पहचान आपको अन्य किसी क्षेत्र में नहीं मिलेगी।
Very good.
तो आप अगर इच्छा है तो पुलिस, आप, आप अगर सोचें, सबसे ज़्यादा जो पुलिस के जो काम से व्यक्ति के लिए सबसे जो दो महत्वपूर्ण चीज़ें क्या हैं, व्यक्ति की सबसे जो मूलभूत चीज़ें हैं, सबसे लाइफ एंड लिबर्टी, वो किसी व्यक्ति के बिल्कुल बेस लाइन है, उसकी सीधे ईगो पर, सीधे उसकी पर्सनालिटी से जुड़ी हुई चीज़ें। लाइफ, पुलिस के जो, जो कार्य हैं वो लाइफ एंड लिबर्टी से हैं, जुड़े हुए हैं। अगर हम अपने कार्य से किसी व्यक्ति के चेहरे पर मुस्कान ला सकते हैं और यह क्षमता किसी में सबसे ज़्यादा अगर ईश्वर ने दी है तो एक पुलिसमैन में दी है। अगर वो बेहतर ढंग से, सकारात्मक ढंग से काम करे तो एक आम व्यक्ति एक रोते हुए व्यक्ति को तुरंत हंसा सकता है, उसके चेहरे पे मुस्कान ला सकता है। इसलिए मैं कहना चाहूंगा कि अगर आपको पुलिसकर्मी बनने का मन है तो बिल्कुल आप शौक से, बिल्कुल फख्र से बने, ये बहुत अच्छी सर्विस है।
बिल्कुल। बिल्कुल। लेकिन जो आज हम विषय डिस्कस कर रहे थे, कंसेप्ट ऑफ हैप्पीनेस, इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
कुछ लोग सफलता और असफलता के बारे में भी पीछे कुछ, अ, बच्चों ने सवाल पूछा था। मेरा मानना है कि जिंदगी में असफलता नाम की चीज़ नहीं होती, सफलता होती है और सबक होती है। हर असफलता हमें कोई ना कोई सबक दे करके जाती है। इसलिए हम एक सकारात्मक ढंग से, एक पॉजिटिव ढंग से चीज़ों को लें तो लगातार हम जीवन में जो हताशा वाली चीज़ आती है, जो डिप्रेशन वाली चीज़ आती है, जैसे कि बहुत देर से चले थे कि जैसे कि हम आपने कई बार उस पर फोकस भी किया कि हैप्पीनेस कैसे लें। आपने देखा है, जैसे मैं आप लोगों से बात शुरू करता हूं, आप अभी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, स्टूडेंट्स हैं, अभी आप क्या सोचते हैं कि हम, जैसे अभी किसी, अ, ने उठाया था कि मैं आईपीएस बनना चाहता हूं, अभी किसी ने उठाया कि मैं कंपटीशन की तैयारी करना चाहता हूं, बहुत लोगों के दिमाग में सवाल होंगे। अभी आपके दिमाग में होगा कि कहीं भी हम तैयारी करें, सिविल सर्विसेज में कहीं भी हो जाए, फिर जब आप तैयारी करते हैं कहीं भी आता है, तब हम सोचते हैं कि नहीं हमारी ऊपर रैंक आनी चाहिए। हम कुछ दिनों तक खुश रहते हैं, लेकिन वो हैप्पीनेस कुछ दिनों के बाद खत्म हो जाती है, फिर हम अगले टेंशन में आ जाते हैं।
हम्म,
फिर उसके बाद होता है कि नहीं अच्छा मिल गई, तो फिर हम सोचते हैं कि अच्छा फला कैडर ठीक नहीं मिला, फिर कैडर अगर ठीक मिल जाए तो पोस्टिंग ठीक नहीं मिली, पोस्टिंग ठीक मिल गई तो कंटिन्यू कैसे रहेगी। यानी कि कंटिन्यूअस कोई भी चीज़ सिर्फ सफल खुशी की गारंटी नहीं देती, वो हैप्पीनेस आपको अपने अंदर ढूंढनी पड़ेगी। और उन चीज़ों को लेकर के एक व्यक्ति, आप देखते होंगे बहुत शीर्ष पदों पर बड़े-बड़े लोग जो कि बहुत ही अच्छी क्षमता से युक्त हैं, वो लोग भी सुसाइड जैसी घटनाओं को करते हैं। क्यों करते हैं? हम सोचते हैं कि कोई अगर बहुत बड़ा अधिकारी बन जाएगा, किसी शिखर पर पहुंच जाएगा, ऐसा नहीं है। वो भी उतना ही तनावग्रस्त होता है, वो भी उतना ही इन समस्याओं से, चिंताओं से ग्रस्त होता है। जबकि एक व्यक्ति जो चौराहे पर खड़ा है, जो कि धूल धुएं धूप के बीच भी है, वो भी नृत्य करते हुए अपने काम को कर सकता है। तो कहीं ना कहीं जो हैप्पीनेस हमारे अंदर है, हम उन चीज़ों को ले।
बहुत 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 धन्यवाद सर आपका आने के लिए।
Thank you.
God bless you. Keep it, keep it up, keep it going. Thank you very much.
Sir आज आपके शो से मैंने ये जाना है कि फेलियर का सिनोनिम मुझे मिल गया है जो कि सबक होता है। तो वैसे ही मैं कुछ दिनों से डिप्रेशन से जा रहा था, तो अब मैं फेलियर को एज अ सबक ट्रीट करूंगा। Thank you sir.
Very good, very good, बहुत अच्छा। मुझे एक याद आया डीआईजी साहब की बात पर कि बिहार में बेगूसराय स्टेशन जानते हैं? मैं कोई फॉरेनर आए हुए थे, उनको लेके बिहार घुमाने, इंटीरियर में जाने की उनकी इच्छा थी, उधर ले गया। तो एक गरीब परिवार, अपना आदमी, औरत, तीन बच्चे स्टेशन पर पहुँचे। स्टेशन पर पहुंचकर पता लगा कि गाड़ी चार घंटे लेट है। हम लोगों को भी पता लगा, तो हमारे तो साथी सब नर्वस हो गए, बड़े परेशान, क्या होगा अब, क्या होगा, आगे मीटिंग वहाँ है, ये है, वो है। और वो जो गरीब परिवार का आदमी था उसने बोला, अरे भैया चार घंटा लेट है ना गाड़ी, कोई बात नहीं। ए लल्लू की माँ, ज़रा निकालो तो घर से खाना लाए हो। वो वहाँ पे बिस्तर बिछाया, अपना खाना खाए और वहीं पे तान के लेट के सो गए। तो खुश वो है कि हम खुश हैं। तो ये है अनहैप्पीनेस आपके अंदर है। मैं बार बार फिर उस बात पर आता हूँ कि हैप्पीनेस बाहर नहीं है, आपके अपने अंदर है। चलिए, मैंने तो ये बात कही, पर आपने क्या सीखा आज के इस इतनी चर्चा से?
Sir, the work you love, you will never feel working and it will give you lot of happiness.
Very good, that's that's true. What you love to do that will give you all happiness. Do what you like doing most.
Sir, जैसे आपने बोला कि अपन अपना पेशेंट का जो भी काम करते हैं उससे खुशी मिलती है, अपने बारे में सोचिए, पर कभी ना कभी ऐसा होता है कि हम अपना पेशेंट का काम कर रहे हैं पर मम्मी पापा कहीं नहीं खुश होते और हमारी अधूरी खुशी रह जाती है। कहीं ना कहीं हमको दुख लगता है कि वो हमसे इतना खुश क्यों नहीं है, तो हम कैसे खुश रहे फिर, और वो दुखी में बदल जाती है, हमारी खुशी भी फिर खुशी नहीं रह पाती है।
ये समस्याएँ हैं, लेकिन इस पे काम करते रहना चाहिए, हारना नहीं चाहिए, थकना नहीं। देखिए, failure is only when you accept the failure. पापा को खुश करना है, करिए, कोशिश करिए, अल्टीमेटली खुश होंगे।
Sir, acceptance of reality is happiness, आज मैंने यही सीखा।
Very good, very good.
Thank you sir.
थोड़ा अमेंडमेंट करेक्शन करूंगा। Acceptance of reality is the first door which opens towards happiness.
Sir, मैंने आज ये सीखा कि सबसे पहले आप अपने काम के साथ रोमांस करें और उसके साथ यदि आपके पास नेगेटिविटी का पूरा ऑरा है तो आपको किसी और की ज़रूरत नहीं है, भले आप लोनली हो, आप सेल्फ मोटिवेट हो और अंदर से खुश रहें।
Very good, very good,
Sir, आज आपके शो से मैंने ये जाना है कि फेलियर का सिनोनिम मुझे मिल गया है जो कि सबक होता है। तो वैसे ही मैं कुछ दिनों से डिप्रेशन से जा रहा था, तो अब मैं फेलियर को एज अ सबक ट्रीट करूँगा। Thank you sir.
very good, very good, बहुत अच्छा,
Not to deal with any situation positively, that is the best way to be happy. What I have learned from this show.
very good. Deal everything, every situation with a positive mindset.
Positively. Yes, sir.
Yes, very good.
Sir, मैंने ये सीखा है कि ले दे के एक नज़र ही तो है पास मेरे, क्यों देखूं मैं ज़िंदगी को किसी और की नज़र से।
वाह, वेरी गुड।
बहुत अच्छा।
सर मेरे पापा हमेशा यही सिखाते आए हैं और आपसे भी मैंने यही सीखा है कि खुश रहना ही खुशी है सर। एंड मतलब हाँ, हैप्पीनेस खुद में ही है सर।
Very Very
Thank you.
सब लोग बात कर रहे थे कि माँ बाप को खुश करना, अपने दोस्तों को खुश करना, तो सर एक तो सीधी बात है कि आप सबको खुश नहीं कर सकते, तो पहले आप खुद को तो खुश कर लें, फिर बाकी देखा जाएगा।
तो ये रहा आज का शो के concept of happiness is within yourself, it is not outside. और आप अगर आपके पांच टच पॉइंट्स हैं, आपके फाइव सेंसेशन सेंस ऑर्गन्स हैं, अगर उनको अगर फॉलो करेंगे तो आपको ट्रू हैप्पीनेस का भी धीरे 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 सब मिलेगा, लेकिन उसके लिए प्रैक्टिस करना पड़ेगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
सुभाष चंद्रा शोमध्ये भाग घेण्यासाठी S C show at Subhashchandra dot com वर मेल करा किंवा एस एम एस करा एस सी शो स्पेस द्या, आपला प्रश्न लिहा आणि पाठवा पाच सात पाच सात पाच वर.